जहां पर हमारे साथ दो और महमान जुड़े हैं हमारे वरिश सहयोगी अर्विंद कुमार सिंग लखनौ में हमारे साथ जुड़ रहे हैं अर्विंद जी जो रुजहान आ रहे हैं उसके मुताबिक तो बीजेपी एकडम तेजी से आगी बढ़ती हुई दिख रही है अर्विंद कुमार सिंग के पास हमारे साथ संपर्क नहीं हो पारा है लेकिन बीजेपी एड़ कोडर चलते हैं जाँ पर ठावर सिंग गहलोत हमारे साथ है थावर सिंग जी ये जो अभी रुजहान देखने को मिल रहे हैं उसमें करनाटका का थोड़ी देर पहले हमने रुजहान बताया और उसमें देखा कि BJP वहाँ पर भी काफी तेजी से लीट कर रही है लेकिन आप लोग क्या आप मानते हैं किस वज़े से आप लोग की लीट च प्रमुक कारण ये रहा है कि भारती जनता पार्टी की जब सरकार थी तो वो देश के अन्य राज्यों की साथ-साथ करनाटक का भी तेज़ गती से विकास हुआ था और भाजपा की सरकार जाने के बाद वहाँ जो कॉंग्रेस की सरकार है वो जन समस्चाओं के समादान की द कॉंग्रेस का असफल रही है तो यही प्रमुक कारण है इसके साथ-साथ केंदर में जो यू-प् party सरकार की नाकामियां रही है यह थी कारण प्रमुखुरूप से कम सखंव करनाटका कर्णा कर्णाटका कर्णा काबू करने में तो सक्षम रही है कि कर्णाटका जहां तक प्रश्णा अगर उठता है तो केंद्र की यूपिय सरकार ने दुनिया के सब देशों के रेकार्ड तोड़ दिये है बैमानी, ब्रेटाचार, महंगाई, काला धन कमाने वालों को साउरक्षन देने का जो काम किया है UPS सरकार ने और एक कांग्रेस को एक परिवार की पार्टी बना दिया उसका परिणाम है कि करनाटक में फिर से भारती जन्ता पार्टी भारी बहुमत से जीत रहे है अच्छा करनाटक की बात छोड़े अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो वहाँ पे कौन सा फैक्टर काम कर रहा है आप लोग का बड़ा तेजी से उभार देखने को मिल रहे है उत्तर प्रदेश में तक्रीबें 45-46 परसेंट वोट से आप आगे चल रहे हैं उत्तर प्रदेश से लगा हुआ मध्यप्रदेश है थोड़ी दूरी पर राजस्तान भी है चतिस गड़ भी है भारती जनता पार्टी की राज्य सरकारों ने तेज गती से विकास कार किये है 12 गंटे बिजली उपलब्द कराई है किसानों को बिना ब्याद के रिण दिया है गरीबों को एक रुपे किलो गेउं दूर्प प्रदेश और राजस्तान का असर उत्तर प्रदेश मध्यप्रदेश और राजस्तान के हिसाब से नहीं सलता था कि एक चीज मैं कहना था हूं मैंने जी ने कहा कि गवर्मेंट किसी में यू कह रहा हूं जी बहुत लीजे आप अपना सेंटेंस पूरा करें अच्छे काम किये उसका असर भी है और फिर और फिर नरेंद्र मोदी जी ने जो विकास के प्रतिक के रूप में अपनी चबी बन फेलियर जो कहते हैं वो दूसरी तरह की फेलियर थी मैंनेजिंग और परसेप्शन की फेलियर थी अगर एकनोमिक ग्रोथ देखें मैं आधर शाथ हूं पिछले दस साल में 7.8% परसेंट रहा हूं जी तीन सालों को छोड़ के तीन सालों में तो आपन डान तो पहले तीन सा की परफॉर्मेंस के लिए एक चीज है इसमें इनकी सक्सेस है और इनकी जो फेलियर है वेलियर इस इसूस पर चला गया है और दूसरी चीज है इंफलेशन हो यह संजाने से कि लोगों को कि आपकी ने लेकिन आप एक अर्च शास्त्री है आज जो हमारे दर्शक इस समय टी कि लोथ होती है तो महेंगाई भी बढ़ती है क्युक्कि जब इंकम बढ़ती है इसे इंफलेशन दो वजे से होता है या सप्लाइ साइड इंफलेशन जब उत्पादन की पीछे जाना पैसा लगता है तो जब आपकी आम नहीं बढ़ गई और आप कहनी कि हमको टमाटन वह कि लोगता है तो में इंकम बढ़ गया लेकिन मुझे टमाटन वही दोरुपर में चाहिए है अजा है कि जब प्याज का जो किसान है प्याज को उपस करने वाला उसको भी तो उसी हिसाब से देना चाहिए ना अपने रेट बाजीब दान मिलना चाहिए उसको तो यहां तो मौफोत खोरी की हमारे समाज को आदत लगी आदत हो गए कि एलपीजी ग्याश पे पांसो चालीज उपे सिलिंडर पे एक सबसीडी मिलता है और एक लाक करोर की सबसीडी है जो मेली क्लास अपर कैसे को जाता है तो आम आदमी की जब से निकल रहा है क्योंकि उसको जो लग अपने आपको आवाद में कह लेते हैं मैं अगर मैंनेजमेंट हम लोग तो नहीं करेंगे ना कॉंग्रेस के लिए यह तो उसकी कमजोरी साबित हो गई क्या कि आप जो मद्दाता है उन लोगों ने अपने रुज्वानों से यह स्बस्ट कर दिया कि कॉंग्रेस सम्दोर र अज़ा है कि रहूर गख़ांधी Leadership Прिजून नहीं करा है यहर से काया है किस की लिए च्टॉन एरा किसकी अपने मैं इन के आख एञी किन क्यारे कि सब्सक्राइब नहीं नहीं लिए के आखरें लिए — अगर 본रा चे नहीं लिए नहीं किया हूए ऋविए नही फटकरें छोस स कि आझे प्रियान ज़िए सुष्ट आइ अजिए अजुनाओ कि घुट प्रियाट्रा फिस्ट आप टूर्प सेंक्राइपिश टेने समी इन इनले तूर्च ए जूर्च अजू इंडान। dellिडी अजूर्ट गूर्च जुर्ट इन ए इन इन दूर्च वरणिश्टर इन इन फसक्राफ प्रतलाब करना आज परता है, यह सिर्ण फिर्टन परतला में लुपर, गाज़ थां परतला आज हैं लुपन से 2 errors लावा करें द लेड़ एकार्णारी अवीज रहट पोलिख और लिए एक गला पोड़ भीज उपक्तिल में इंड को लावान इंड हो बेफाली है अुटिछ लेड़ लेड होगा बहुत इंड है। The third, I would say, is the negative policies of the UPA 3 which suffered from the policy paralysis. I was just listening to this discussion that the prices of vegetables were not in the hands. You know, food price inflation was maximum, 20%. And when Mr. Sharad Pravar in the Rajya Sabha says that almost 45,000 crore worth of food grains and foods and vegetables get perished in this country, and then you are blaming the prices on something else that farmers should get a better remunerative prices. Is this the case? The answer is square no. The farmer is not a beneficiary. But you have to have a lot of challenges. You have to convince people to get this. When you are providing this, we will increase growth rates. When you increase the growth rate, you will also increase the challenges. We have to convince people to get it. We will also tell you that you see the growth rate. And by the way, you will also increase the growth rate. You will also tell me about the good news. The ones that we see now on the rise of the trends, is the only key leaders of Congress. All the leaders of Congress is going to go back. Sachin Pilot is going to go back. CP Joshi is going to go back. Chandraish Kumararí Katowicz is going back. Namoha Narayan Mirah is going back. Girja Vyas is going back. Jita Ingres Singh is going back. यह वो नाम है जो मंत्री रह चुके हैं इस केंडर की सरकार में पूर्णिमा जोशी पूर्णिमा भी हमारे साथ जुड़ गी है पूर्णिमा यह जो यह जो टेलिंग नतीजे यहां का है कि रुजान दिख रहे हैं इसको देख के आप क्या कहेंगी कि बीजेपी का तो जिसको हम लोग बार-बार कह रहे थे कि अभी वेब चल रहा है मोदी जी का कि नहीं चल रहा है वो तो यहां पे इस पर्ष्ट होता हुआ दिख रहा है कि वेब चल गया कॉंग्रेस के मंत्री तक पिछे चलने लग गए कि अभी दिखे रहे हैं यह काफी दिरों से हम लोग बार-बार कर रहे थे कि बीजेपी जो है एक अंटी कॉंगर्स जो संटिमेंट है जैसे जैना आए अंग्रास जी ने कहा है अभी ने चूब जाट ने करेंट कि इस दोब दिखगए हैं टॉर्स तर्वर्स आटप्राइश चारूर्स देखे लेधेंट इस जाटूजाट था मूझ टोबगी अब्यू चार्ट अग्राष तिंच चिज से ले अव्यर्स चार्ट एंग धिंग, वंग्र मूझे, लेरी स्वेष्ट पर्डेश्य थालेश्ति प्रोड जार्ट अजान बालार। ist है ज़ी हैं इन और रिर जोंग्या ऑंग्या प्रटोर निया सुजग पनाज़ प्रटोर जे इक इल्स प्रच्छिब में धर सुछ Bar इस अज़ अजब प्रड विधना जान पर फिशिए लग झार लोग प्रियर में चाहते थे और इसलिए एक हार पार्टी का मुश्वास किया और उस तरफ जाते हो दिख रहे हैं जैनाराएंट जी मैं आपको इसमे शामिल करना चाहती हो एक हार फ्रेंट दिख रहा है बीजेपी 62.2% से लीड करी है गुजरात में और कॉंग्रेस को सिर्फ 26% वोट लीडिंग फ्रेंट के रूप में दिख रहे हैं तो बीजेपी जो जिस ने तीन साल से वाहाँ पर राच किया है वो अभी भी अपना गढ़ बरकरार रखने में औ और उसको उसके वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाने में एक तरह से काम्याब वोटिंग भी दिख रही है यहां पर देखिए जब हम कहते थे गुजरात मोडेल की बात करते थे और इस मोडेल का जो लोगों के जन्जिवन पर इसका जो असर है उसकी बात करते थे तब कॉंग्रेस और उनके साथी हमें बहुत बुरी तरह से क्रिटिसाइज करते थे मैं कहूंगा कि इतना सारा लंबा अर्षा गुजरात में शाषन करने के बावजूद भी एंटी इंकंबंसी कहीं नहीं दिख रहे है उसका अगर कोई माइना आए तो यह है कि गुजरात में जिस तरह से शाषन चला और जिस तरह से शाषन के जडिये जो लोगों तक इसकी पहुंचे काफी हद तक इसके लिए जिम्मेवार है और उसके साथ गुजरात का ही एक सपूर्त आज देश का प्रजान मंतरी बनने जा रहा है वो भी एक फिलिंग इसके साथ जुट गई तो मैं मनता हूँकि कुल मिलाओज आज याज जो देछ रहे हैं वह उसके नतीजे है सुशाषना का परइंदाय मैं अजो वो खुछे उतको लोग इतना फरोसा करें हूए इक कर दोगत जेंग अवह difficult गुजरात करेंगे ना तो फूर्थ है परफॉर्मेंस प्राइब उसके आगे दूसरे भी राज्या है तो विकास के मौडल को अगर हम चोड़ दें लेकिं ये तो है कि सुषासन पे लोग विश्वास कर रहे हैं और आज अगर गुजरात का चोवन परसंट मदा था अगर बीजे पी पर मैं परसंट प्राइब उसकासर भरूसा कर रहा है तो कहीं न कहीं ऑसके तमाम जो कमियों के सास्थ उसक्कू सुषाफ कर रहा है इसमें दो मौने काम ठीकी किया है सुषासन नहीं था सुषासन था और एक ब काम करता है यह बड़ा एक फैक्टर हो जाता है कि हम ग्राउंट पे है मगर यह कहना अभी मुझे इनके कठनाईयां मुझे कुछ मैसोस हो रहे हैं कल एंजी वाजिया ने कहा कि भीजे पर कुछ तष्ट बहुमत मिल जाता है तो यह राम मंदर ख़डाना है और सरन एवडिया को देखना है उन्हें में अपने एंजी वाजिया कुछ छोटी नेता नहीं है जी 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 वो चैलेंजेस के बहुत है मादूर स्वामी सबसे बड कर लेंगे जो अभी इन्होंने एक बात कही कि जो सल्फ प्राइट की भावना है वो गुजरात के लोगों में जादा दिख रही है और इसलिए एकदम सिक्स्टी परसेंट से भी उपर से 64 परसेंट के करी वोट रुजहान देखने को मिल रहे हैं लेकिन हम सिर्फ गुजरा पानिस्टरे का और कॉंग्रेस तीसरे पाइदन पर पहले भी थी अभी भी पहुंच गई है नहीं मुझे लगता है कि गुजरात का तो अपना एक होगा ही क्योंकि उनका एक नेता आज प्रदान मंतरी बनने जा रहा है तो वो एक सेल्फ प्राइड जो होते हैं गुजरात प्राइड तो होगी होगी लेकिन जो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि देश में एक हो गया अब हमें बदलाव चाहिए और वो बदलाव की जो जनता के मन में जो भावन मुझे लगता है बीजेपी में बीजेपी ने और अच्छी तरह से उसको अपने पक्ष में कर दिया और मुझे लगता है यह जो नतीजे आ रहा है वो उसी का परिणाम है बदीजेश के लिए बदलाव प्र वीजेश को अब चाहिए लगता है विजेश को जो जो फिस दिर वामसे जाख लगता है यह जो रहागता है यह जो जो टेसे लिए लेज़ लगता है यह उन एक बारे आपक्ष लूल्स्ट और यस अलिड़ करता ही जिसलेर इसकेंड़ंग कर षंप बोस्तव। और लिए हैंटाडरी चाल यसमेnothing झाली कोरें किरेंगेर्टंपी ऐस वे तो आउरे मूंध मुझेय hace से बने माइथ sebagai मुझेट है कि डहीड जड़े को बेडि़ करवारे इस यूवा लेडि़ लग ऑच रव लूहिट भाराइभ विच्ट ए थेडि़र लेड़ी अवारे लthem ऐगारी फिरत प्रूम करेंट विडियन हूट करवारे थे युर्ट टूम्य। है अधि रही हूँ लगए पूरेम। इंबाल करव this is the UPA conference Dual I am 25, it seems like the UPA is doing terribly this time around and it might not even cross the 100 figure of course these are trends that we are getting from 510 seats Priyanka Sathurvedi you were seeing that these are early trends of course okay we seem to have lost Priyanka of course but I mean it seems consigl Therefore, the congress now to cross 100 the news only gets even worse because we are getting trends from Ameti राहु गांधी और एंदाधी चाहिए कि राहु राहु दा टाल एप खुड़ागे तान थाथ। अजुटांगी अजुट अजूटर吉 अजुट्ट हो अट्धिट अंट नियूच्ट अट रगांगी आट्सरी तर छे फ्रहु कि अव exists this egoism के टुकर आज़ गुट छेखने के लिए यो फे लेक चाहली इस वाइब आखे लिए अज़ी इस विए आज़ में के लिए लिए राहुल। है कि अट ऊट को पस्टेदे वीडियर I have no doubt about it. He wants his party to do well. And I am sure the country also needs a strong opposition. But for that, the Congress itself needs a strong leader. I think Congress should also realize that this a complete rejection of their kind of politics. This dynastic, family-oriented, this Darbar politics. Complete rejection of that by people. People are getting tired. There is also reject other parties. Mullam Singh's party, you know, Bada's party, all these family-control teams. तो एक आपने जो आपका एनलेसिस से बड़ा इंट्रोस्टिंग है कि सभी तरह के जितनी भी पार्टियों में डानेस्टिक पॉलिटिक्स है वो यहां पर ध्वस्तोती हुई दिखनी क्योंकि है पर रिशनल पार्टियों का भी अगर हम देखें रुजान तो बहुत अच्छा देखने को नहीं मिल रहा है जैनरान व्यास जी हमारे साथ बने हुए हैं और कुछी दिर में हम अपने समवादाता शाम सुन्दर के पास भी चलेंगे लेकिन जैनरान व्यास जी क्या ये वाकई आप देखते हैं कि जो हिंदुस्तानी मद्दाता है वो एक क्लियर मैंडिट चाहता था और तमाम जो हमारे पॉलिटिकल सिस्टम की खामिया है उसको भी इस वेप के जरिये दूर करना चाहता है देखिए मैं एक मिनिट लेके आपको एक प्रसंद बताता हूँ जब आरके लक्षमन जी को मैकसर से एवोर्ड मिला था तब किसी पत्रकार ने उन्हें पूछा था कि आपके जो कार्टून से उसमें सबसे आपको रदे के करीबी हो डियरेस करिकेचर कौन सा है तब उन्होंने जो जवाब दिया था वो इसका काफी हद तक एक एंसर देता है उन्होंने कहा था कि ये करीकेचर कौमन में का है जिसके मुँ में मैंने एक शब्द नहीं रखा जो थोड़ा सा मौचक का अज़ा लगता है आँखे खुली है कान खुले उसका सर बिलकुल अपने ज़र पे मौजूद है ये कौमन में का प्रतीक है वो सब देखता है सुनता है और सही समय पे सही निनाई लेता है मैं मानता हूँ कि इंदिरा गांदी ने जब कॉंग्रेस को स्प्लिट किया तब से लेकर इमर्जन्सी से लेकर जनता सरकार को हटाने से लेकर राहूल गांदी को सबसे ज़्यादा सीटे लेकर आज तक इस देश के सामान्य आदमी ने जन सामान्य ने कभी भी तक हो नहीं क आम आदमी का हाथ कॉंग्रेस पार्टी के साथ के नारे के साथ कॉंग्रेस पार्टी ने 2004 में चुनाओ लड़ा और बार बार ये कहती रही है लेकिन इस नमें जो कुछ नए ट्रेंड्स आ रहे हैं वो मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगी चाहे दिल्ली हो चाहे हिजाब में भी दोनों ही जगों पर एक तरस से कहें नो थर्ड और अल्टरनेटिव के तौर पर नजर आ रहा है और फरीत कोट में संदू सिंग लीड कर रहे हैं फतेगर्ड साहीब में हरिंदर सिंग खालसा लीड कर रहे हैं पतियाला में धरम वीरा गांधी लीड कर रहे है और संग्रूर में भनवन पमान लीड कर रहे हैं तो यह कुछ ऐसे ट्रिंड हैं जो चाहें दिली की बात हो यह पंजाब की बात हो यह यह किंद्र के बहुत करीब है पंजब मैं पंजाब जो सबसे औजीन पात देखे इस बार हम मैसिव एंटीन कंबेंसी थी स्टेट गवर्मेंट जिसकी वज़ा से अरूम जेटली का शुरू में लग रहा था कि वो हार भी सकते हैं लेकिन मैं एक बात जो मुझे समझ आई कि कॉंग्रेस को जो एक एफेक्टिव ऑपोजिशन की बात थी कि वो कुछ कर देंगे वो करने ही पाए इस वजह से आम आदमी पार्टी ने वो स्पेस लिया और उसमें काम किया हैं दिया रीपिंग बेनिफेट्स ऑफ दाट जी हमारे साथ विजय चौक पर हमारे संवालता श्याम सुंदर जुड रहे हैं श्याम सुंदर विजय चौक पर किसका विज सबाट चिनाओं में आम आदमी ने प्रदर्शन किया उसको एक तरह से काहें बरकरार रखती हुई दिख रही है बहले ही वो सेकंड नंबर पे चली गई है लेकिन काफी अच्छा प्रदर्शन दिल्ली और पंजाब में देखनी को मिल रहा हैं थी अच्छा प्रदाब चार प्रदा प्रदर्शन किया उसक्ति वी क्नाओट ने रिएविज पर कि लूग्ट प्रद का विज़ प्रदाब में आदर जोव तो प्रदाब से में तर्दाब का जयर प्रदेक्ट in 16 of those seats TDP in 13 of course that of course is mainly from the Semandra region Shiromani Akali Dal of course doing well four seats there, LJP in three and if you look at the UP of course the Congress is at 62 NCP 6 RJD 4 IUML 2 and of course so on and so forth some of the other allies there with one seat. Let's go back to Sham of course at the moment Sham go ahead. कर देखराइब देखेते हैं यूंधूदीम टेराइब कर देखे इंठे बादे आमादमी पार्टी है लुटारी काज़ इसिते हैं. I was traveling in Punjab and there in many constituencies we have seen that Congress was looking pretty good because there was anti-inclusive factor working against Akhali Dal government and senior BJP leaders were apprehensive about the victory of Ms. Haroon Jetli. But then Aamadmi Party, the way they tried to connect to the common people of Punjab, In the way, the Aam Aademi Party, the Aam Aademi Party, had promised an inquiry in 1984 Sikh Rights. And then, the way they raised the issue of drugs in Punjab, I think the Aam Aademi Party was able to convince people of Punjab, more than Congress. And, I think there was another factor working in Punjab that was November Modi, I think जब अंग्रेजी में सवाल पूछे जाते हैं तो जीतने वाली पार्टी बीजेपी हिंदी में जवाब देती है और आम आदमी पार्टी की जो प्रतनेदितों करने वाली आम आदमी पार्टी है जब की कॉंग्रेस पिछटी जा रही है जब करें तो कुल मिलाकर ऐसा लग रहा था कि कॉंग्रेस ने वहाँ पर जो एंटी इंकम्बेंसी फैक्टर है उसको समझा और उसको हैड़ान लेने की आकाली दल गौवर्मेंट का हैड़ान लेने का एक संदेश देने की कोशिश की लेकिन आम आदमी पार्टी ने जिस तरह किया जिस तरह से पंजाब में उन्होंने 1984 के सिख विरोदी दंगों की इंक्वाइरी की बात की हो या जो नशे का मसला है पंजाब में बहुत बड़ा मुद्दा है उसकी बात की हो तो कहीं न कहीं आम आदमी पार्टी जादा कामियाब रही आम लोगों के साथ वहाँ पर क क्योंकि ये लग रहा था कि कांगरेश बहुत बड़ा अभब त बड़ा पलेर के तौर पर इस वार अबार कर नहीं आ रहा तो शायद ये की वजर एक और चीज देखने को मिलिए लोटेंगे आपके पास शाम एक और चीज़ देखने को मिलिए दिल्ली की बात करें दिल्ल को देखिए अभी तक ही कहा नहीं जा सकता है। और इस एलेक्शन में वह कॉसॉलिडेट हुए है कम नहीं हुए है। इस एक कारण यह है कि आम आदमी पार्टी के जो आज भी आम आदमी पार्टी के साथ है। आम आदमी पार्टी जो कहती है कि कॉंग्रेस और बीजेपी ने हमको काम करने नहीं जिया है। उस पर उसका विश्वास है। मुनिक्लास का नहीं है। तो इसलिए मुझे लगता है कि वो देखिए अर अदमी पार्टी इन देली। हमारे साथ पटना में जेडियू के कैबिनिट मिनिस्टर पी के साही जी जुड़ रहे हैं। साही जी अभी तक कि जो रुझान आ रहे हैं उसमें तो बीजेपी काफी आगे जाती हुई दिख रहे हैं। आप लोग बीजेपी से अलग होकर कुछ उदलती तो नहीं कर बैठ है। साही जी क्या हमारी आवाज सुन पारहे हैं? लगते है साही जी तक हमारी आवाज नहीं पहूंच पारी है जहां तक मुझे याद जी एक इंटरस्टिंग ट्रेंड है असाम में बूजेपी जो है सुप कर दे असाम में जहां पर कॉंग्रेस का कि तीन बार मुख्यमंद्री हो र्शका और लगातार असंद में उसकी प्रदफ जिते आया है और लोग अभी भी कहते हैं कि साज़ पोस कर रहा है कि वह रहा है जी तो जो भी नतीजे या रुज़ान अभी तक देखने को मिल दे हैं उसमें बार बार यही देखने को मिल दे कि भारती जंता पार्टी काफिश आगे को मिल रहा है कॉंग्रेस पार्टी का 27.5% 10% का फर्ग दोनों के बीच में देखने को मिल रहा है और All India United Democratic Fund AIUDF का सारे 12% के आस पास है और इंडिपेंडेंट 1% 13% के हिसाब से ये नतीजे देखने को मिल रहे हैं टूल of 13 seats there of course, the BJP ahead in eight, the Congress in two, AI UDF in two and of course, an independent candidate in one. So... I will see immigration move, move. Yeah, yeah, yeah. It is only a code word for anti-somebody else but it has caught on, you know, and that... No, no, there was also a version of Mujaffa-Nagar in Assam because we had seen some riots... During the election, करएं जान। जान। थान। को भूर भूरस्टा वजिधुत्त कर्स इस तम एंगॉ लूंगल कर्ण एंगुट्ट रश्ट्टा इन। जा है टीए। है कि अखुन। इस नवजबरा रश्से्ट ग्रेंट। प्रेश्टि देसे ले लुग है कि अटिस्त प्रेंगुट्ट दोल में रेप्रोचिय को अस्यारें पर यहाई जार ही जय है उतक पुर्श . एपन्वाइक सब्सक्राइब कार टांव कार फ्यारिया जाएट ज क्वा असब चूल फिर फ्यारशना के फिर्टिर भी इतते हैं पूर। यहाई गाउब जार हैं तो फिरिया जारे टेहां जारा ह 303 से वोल, the BJP is ahead with 37.2% of the votes, the Congress of course 26.8, Amabh the party with 3.3%, so if you look at the percentage, it is considerable for the BJP, but if you look at the number of seats, it is far more, you know, bigger. That is always the case. They are punching about the vote. Yes. Yes. Not punching about the vote, you know.